राष्ट्रपति डोनाल्ड Trump और उत्तर कोरिया के नेता Kimjong के बीच चल रही जुबानी जंग को लेकर रूस ने मजेदार बयान दे डाला है। रूस ने कहा कि दोनों देश एक दूसरे के साथ स्कूली बच्चों की तरह लड़ रहे हैं। रूस के विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव ने कहा कि दोनों नेताओं का दिमाग गर्म है और इन्हें शांत करने के लिए एक विराम की जरूरत है। लावरोव ने कहा कि शांत रहना, उत्तर कोरिया के परमाणु सैन्यकरण को देखना अस्वीकार्य है, लेकिन साथ ही कोरियाई प्रायद्वीप में युद्ध छेड़ना भी अस्वीकार्य है। राजनीतिक प्रक्रिया के माध्यम से मौजूदा संकट से निपटा जाना चाहिए और यही संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद की प्रक्रिया का अहम हिस्सा भी है। हाल के समय में Trump और किम के बीच तीखी बयानबाजी देखने को मिल रही है। दोनों नेता एक दूसरे पर खूब जुबानी हमले कर रहे हैं और एक दूसरे को सनकी और पागल तक कह रहे हैं। जहां एक तरफ किम का कहना है कि Trump की हताशा से उन्हें यकीन हो गया है कि उत्तर कोरिया द्वारा हथियारों को विकसित करना सही है, वहीं दूसरी तरफ Trump का कहना है कि अगर अमेरिका को अपनी रक्षा करनी है तो उसे उत्तर कोरिया को नष्ट करना होगा। रूसी विदेश मंत्री ने कहा कि चीन के साथ मिलकर हम तार्किक रवैया अपनाएंगे, ना कि भावुक रवैया। लेकिन जब स्कूली बच्चे लड़ना शुरू कर देते हैं तब उन्हें कोई रोक नहीं सकता है। रूस के अलावा जापान ने भी किम के बयान की आलोचना करते हुए कहा कि उत्तर कोरिया का बयान और उसका व्यवहार इस क्षेत्र और अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए खतरा है। चीन के विदेश मंत्री वांग यी ने कहा, उत्तर कोरिया को खतरनाक दिशा में नहीं जाना चाहिए। टीम इंडियलिंक्स।